हेलो स्टूडेंट्स, अपना आज का टॉपिक है एक्शन ऑफ Restriction Enzyme. किस तरीके से Restriction Enzyme डीएनए पर एक्ट करता है और उसे कट करता है, इस चीज़ को हम समझेंगे। यहाँ पर एग्जांपल ले रहे हैं हम लोग इको आर वन जो आपका Restriction Enzyme था उसका ले रहे हैं कि जो Eco R one Restriction Enzyme है ये क्या करेगा कि डीएनए को बेस पेयर्स के अकॉर्डिंग, मीन्स कहाँ कहाँ पर उसे काटना है, वो क्या करता है कि जी और ए के बीच से कट करता है डीएनए को। ठीक है, जब उसे सीक्वेंस मिलेगा किसी डीएनए में जी ए ए टी टी सी, इन सिक्स बेस पेयर्स का जब उसको सीक्वेंस मिलता है तो वो जी और ए के बीच में से कट करता है। इसी तरीके से सभी जितने भी Restriction एंजाइम्स होते हैं सभी का अपना अपना एक सीक्वेंस होता है, वो वहीं से कट करेगा। सब अपना एक, सभी का एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होगा। अगर वो सीक्वेंस उनको वहाँ डीएनए में मिलेगा तो कट करेगा, वरना वो कट नहीं कर पाएगा। ये हमारा जो रेड वाला है ये है आपका वेक्टर डीएनए, जिसको हम लोग बोल सकते हैं प्लाज्मिड डीएनए। ठीक है, जहाँ प्लाज्मिड में हमको अपना, अ, जीन ऑफ इंटरेस्ट को एंटर कराना होता है। और ये ब्लैक वाला है ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है, मीन्स इस जीन ऑफ इंटरेस्ट को मतलब ये हमें ये जो, अ, करेक्टर रिक्वायर्ड है इसको हम यहाँ से निकालेंगे और प्लाज्मिड में एंटर कराएँगे। Vector DNA means plasmid DNA. ठीक है, अब यहाँ पर हमने क्या किया, जब इको आर वन का यहाँ पर हम लोग एंट्री कराते हैं, means Eco R one for the cutting purpose, इसमें जब एंट्री कराते हैं Restriction Enzyme हम इसमें लगाते हैं, तो Restriction Enzyme क्या करता है कि जी आपका यहाँ पर जी और ए के बीच में से इसको यहाँ से कट करता है और इसको यहाँ से जी और ए के बीच से भी कट करता है और यहाँ इसको इस तरीके से कट कर देगा। सेम इसी मेथड से वो यहाँ पर भी जी और ए के बीच में कट मारेगा, इधर भी जी और ए के बीच से कट मारता है और इसको इस तरीके से यहाँ से कट कर देगा। ठीक है, और ये ज़रूरी होता है जब हम किसी भी डीएनए को काटें, मीन्स जीन ऑफ इंटरेस्ट को कट करें या जीन ऑफ प्लाज्मिड को कट करें, दोनों Restriction एंजाइम्स जो हैं वो दोनों सेम होने चाहिए। अगर डिफरेंट होंगे वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से काटेंगे, जिससे कि स्टिकी एंड्स भी डिफरेंट डिफरेंट प्रोड्यूस होंगे और बाद में उन्हें जोड़ना दिक्कत, जोड़ वो जोड़ेंगे नहीं आपस में। अब यहाँ पर क्या होगा देखिए, जब इतना कट करने के बाद ये जो पार्ट है ये, ये पार्ट यहाँ से अलग हो जाएगा और इधर से ये वाला पार्ट अलग हो जाएगा।
इधर क्या बचा आपका नीचे की तरफ टी टी ए ए, ऊपर की तरफ क्या बचा ए ए टी टी, ये दोनों पार्ट केवल बचेंगे। जब ये जो जब आपका केवल सिंगल स्ट्रैंड बचा, ठीक है, ऊपर का स्ट्रैंड कट गया, ठीक है, तो क्या होगा कि यहाँ पर ये स्टिकी एंड डेवलप करेंगे। क्या करेंगे, स्टिकी एंड डेवलप करेंगे। कटने के बाद जब ये स्टिकी एंड डेवलप करते हैं, ठीक है, टी टी ए और अपर साइड में भी ए ए टी टी बच गया। अब जो ये पॉइंट बचे हैं, मीन्स ये ए आके इस टी से जुड़ जाएगा, ये ए भी इस टी से जुड़ जाएगा, ये टी आके इस ए से जुड़ जाएगा और ये टी भी आके इस ए से जुड़ जाएगा, ठीक है। स्टिकी एंड डेवलप करने का मतलब है कि डीएनए फ्रेगमेंट्स जो है, ठीक है, ये ज्वाइन हो जाते हैं स्टिकी एंड से आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू। कौन से बॉन्ड्स के थ्रू? हाइड्रोजन बॉन्ड्स के थ्रू। चिपचिपा मटेरियल होता है, ठीक है, आपस में ये दोनों यहाँ पे आके अटैच हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे और फिर हम लोग यहाँ लाइगेज एंजाइम के थ्रू इन, इन सभी को आपस में आ, बाइंड करा देते हैं। लाइगेज एंजाइम का यहाँ पर हम लोग एंट्री कराते हैं, यहाँ पर हम लोग लाइगेज एंजाइम की एंट्री कराएंगे, ठीक है। और लाइगेज एंजाइम क्या करेगा, यहाँ पर एक तरीके से टाँके लगाने का काम करता है, मीन्स चिपक तो वो स्टिकी एंड के थ्रू हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू आपस में जुड़ गए, लेकिन उसको मजबूती देने के लिए हम लोग लाइगेज एंजाइम से उसको जोड़ देते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो प्लाज्मिड का डीएनए है वो आपके जीन ऑफ इंटरेस्ट के साथ ऐड हो जाता है और ये हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए का स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाता है, ठीक है। ये हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए का स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। इस तरीके से रिकॉम्बिनेंट डीएनए का स्ट्रक्चर बन के आपका तैयार हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से कि किस तरीके क्या हमारा पैलिंड्रोम सीक्वेंस होता है। वैसे हम लोग पढ़ चुके हैं पैलिंड्रोम सीक्वेंस के बारे में, लेकिन हम लोग दोबारा से स्टार्ट करेंगे। Thank you.